नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे खास प्रोग्राम भोजपुरी हलचल में। इस प्रोग्राम में हम आपको रूबरू करवाते हैं इंडस्ट्री और स्टारों से जुड़ी हर हलचल भरी खबरों से, और आज भी हम ऐसी ही कुछ खबरें लेकर आपके लिए हाजिर हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं पहली खबर जो जुड़ी है एक्ट्रेस gunjan pant से। गुंजन की फिल्म पटना वाले दुल्हनिया ले जाएंगे इन दिनों सिनेमाघरों में चल रही है। एक तारीख को यानी बीते दिन पहले ही ये फिल्म बिहार और झारखंड के सिनेमाघरों में रिलीज कर दी गई, लेकिन gunjan pant की ये फिल्म रिलीज होने के बाद ही gunjan pant का एक लाइव वीडियो आया जिसने सभी को हैरान करके रख दिया, जिसको, जिसके वायरल होते ही भोजपुरी इंडस्ट्री में सनसनी मच गई है। जी हाँ, वैसे भी काफ़ी सारे हीरोइनों ने कुछ कुछ इशारे किए हैं कि इंडस्ट्री में कुछ लोग ऐसे हैं जो इंडस्ट्री को बेकार करने पर तुले हुए हैं, लेकिन हाल ही में gunjan pant का जो बयान आया, उन्होंने तो नाम के साथ ही दो नाम ऐसे उजागर किए हैं जिन पर उन्होंने एफआईआर भी दर्ज करवा दी है। जी हाँ, उनका नाम है kalpana shah, जिस पर gunjan pant ने क्या आरोप लगाए हैं और क्यों एफआईआर दर्ज करवाई है, इससे जुड़ी खबर हम आपको आगे दिखाएंगे, लेकिन फिलहाल बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है इंडस्ट्री की, जो कह सकते हैं आइटम क्वीन भी कह सकते हैं और ड्रामा क्वीन भी कह सकते हैं, क्योंकि अपने ड्रामों से हमेशा लोगों का ध्यान और सुर्खियां बटोर लेती हैं। इनका नाम है priyanka pandit, जिन्होंने अपना नाम बदलकर गार्गी पंडित कह लिया है, तो इसलिए हम गार्गी से ही जुड़ी खबर बताने वाले हैं। गार्गी का बोल्ड अवतार अब तक आप लोग उनकी फिल्म आवारा बलम में सिनेमाघरों में देख रहे थे, जो आप लोग पसंद भी कर रहे थे, लेकिन इस बोल्ड सीन के बाद प्रियंका को मिल गई है एक और नई फिल्म जिसका नाम है हीरो हैंडसम, जिसकी शूटिंग वो लगातार जोरों शोरों से कर रही हैं। और इस फिल्म की शूटिंग से जुड़े हुए प्रियंका के कई सारी तस्वीर देखने को मिली जिसमें वो बोल्ड अवतार में फिर से नजर आई। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अब प्रियंका ने अपनी इंडस्ट्री में जो पहचान बनाई है वो बोल्ड अवतार के रूप में ही है, तभी उन्हें हर फिल्मों में यही किरदार मिल रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है एक ऐसी हीरोइन से जिसे अभी तक आप सिर्फ एक ही हीरो के साथ देखते हुए आए हैं, जिनका नाम है kajal yadav। kajal yadav ने ससुराल और चिंटू के साथ काफ़ी सारी ऐसी फिल्में की जिसे काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया, लेकिन kajal yadav इतनी सुपरहिट हीरोइन होने के बाद भी, जबकि इनकी मम्मी भी खुद निर्मात्री हैं माया यादव, उसके बावजूद kajal yadav को अभी तक किसी और सुपरस्टार के साथ नहीं देखा गया, जबकि लकी अदाकारा ये भी हैं चिंटू के लिए, क्योंकि चिंटू के साथ इन्होंने जितनी भी फिल्में, फिल्में की हैं वो बॉक्स ऑफिस पर अच्छे कलेक्शन के साथ आगे बढ़ी हैं और दर्शकों को पसंद आई हैं।
इनके एक्टिंग की सराहना भी बहुत हुई थी जब इन्होंने चिंटू के साथ अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की और उसके बावजूद अभी तक किसी और स्टार के साथ काजल नजर नहीं आई हैं। तो काजल क्यों नहीं करती किसी और स्टार के साथ फिल्म और आगे आने वाली इनकी कौन सी फिल्म है ये हम आपको आगे बताएंगे। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है इंडस्ट्री के युवा कलाकार arvind akela kallu से। arvind akela kallu का स्टेज शो वायरल हो रहा है। वैसे हमेशा खेसारी का वायरल होता है क्योंकि उनके स्टेज शो में ऐसी कुछ ना कुछ बातें या उनका अंदाज ऐसा होता है जो आ, मतलब सोशल मीडिया पर छा जाता है। लेकिन हाल ही में कल्लू का एक स्टेज शो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जिसमें उनकी एक्टिंग के साथ साथ उनके साथ स्टेज शेयर करने वाली डांसर का वीडियो दो लोगों को देखने को मिला है, जिसकी तारीफें खूब हो रही हैं। देखिए, कल्लू एक्टर हैं तो उनके एक्सप्रेशन देना स्टेज पर बनता है और उनके लिए एक्सप्रेशन देना कोई नई बात नहीं है, लेकिन डांसर उनके साथ तो जो स्टेज शेयर कर रही थी डांसर, उन्होंने जो एक्सप्रेशन दिए हैं उसने सभी का ध्यान एक टक अपने ऊपर रख लिया है, क्योंकि आ, उनके एक्सप्रेशन से देखकर ऐसा लगा जैसे किसी फिल्म की शूटिंग चल रही है। और कल्लू का ये स्टेज शो वायरल होते ही बहुत सा, मतलब बहुत सारी लोगों ने देखा है, बहुत सारे व्यूज इस स्टेज शो को मिले हैं। यूट्यूब पर आप लोग भी देख सकते हैं। हाल ही में ये स्टेज शो झारखंड और बिहार के किसी इलाके में कल्लू ने दिया है, जो हम आपको आगे रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन फिलहाल बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं अगली खबर जो जुड़ी है काजल राघवानी की मम्मी से। देखिए, काजल की फिल्म इन दिनों बहुत सारी जहां एक तरफ शूटिंग के लिए लाइनों में लगी हुई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनकी फिल्म जो भी सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है वो दर्शकों का अच्छा प्यार पा रही है। हाल ही में उनकी फिल्म dulhin ganga par ke सुपरहिट कमाई के मामले में और सुपरहिट चर्चाओं के मामलों में साबित हुई है। लेकिन काजल के इस फिल्मों को इतने सारे लोगों ने देखा, लेकिन क्या सवाल ये उठता है, काजल के इस फिल्म को उनके परिवार वालों ने देखा है? तो बताना चाहेंगे कि हाँ, काजल की मम्मी ने काजल की फिल्म dulhin ganga par ke को देखा है और वो हमेशा अपनी बेटी की फिल्मों को देखती हैं क्योंकि वो भी सिनेमा की शौकीन हैं, इसलिए काजल के साथ अक्सर वो सिनेमाघर में हिंदी मूवी भी देखते हुए मिल जाती हैं, किसी मॉल में शॉपिंग करती हुई मिल जाती हैं। लेकिन फिलहाल उन्हें बहुत खुशी है और वो अपनी बेटी काजल राघवानी की एक्टिंग की तारीफ भी करती हैं। तो अभी तक हमने जितनी भी खबरें आपको बताई हैं वो विस्तार से जानने के लिए डालिए एक नज़र।
भोजपुरी इंडस्ट्री की हीरोइन gunjan pant, जिनकी कल फिल्म पटना वाले दुल्हनिया ले जाएंगे रिलीज हुई है, तो वहीं आज गुंजन से जुड़ी एक और बड़ी खबर सामने आ गई है। जी हां, गुंजन ने आज सोशल मीडिया पर अपनी एक वीडियो अपलोड की है, जिस वीडियो के जरिए गुंजन अपने को एक्ट्रेस kalpana shah पर गंभीर आरोप लगाते हुए नजर आई हैं। जी हां, गुंजन का आरोप है कि कल्पना ने सोशल मीडिया पर गुंजन को लेकर गंदी गंदी बातें लिखी, जिसके वजह से गुंजन ने कल्पना को समझाने की बहुत कोशिश भी की, लेकिन फिर भी बात नहीं मानने के बाद गुंजन ने आज पुलिस थाने में जाकर एफआईआर दर्ज करवा दिया है, जिस एफआईआर में kalpana shah, उसके भाई और भोजपुरी की एक और हीरोइन अंशिका सिंह का और अंशिका सिंह पर आरोप लगाए हैं और गुंजन ने कहा कि मुझ पर जो आरोप लगाए गए थे वो सभी गलत है, इसलिए मैंने आज कानूनी तौर पर एक्शन लिया है। वैसे अब एफआईआर दर्ज करवाने के बाद देखना यह है कि आखिर पुलिस इस मामले में क्या एक्शन लेती है।
भोजपुरी के सुपरस्टार रितेश पांडे ने कुछ समय पहले ही अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की है और शुरुआत करते ही उन्होंने प्रियंका के साथ अपनी पहली फिल्म बनाई, जिसे लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। priyanka pandit और रितेश को एक साथ फिल्में करता देख एक समय पर दोनों की जोड़ी ही इंडस्ट्री में पॉपुलर हो गई थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अब ये जोड़ी अलग अलग हो चुकी है और रितेश जहां कई सारी सुपरहिट हीरोइनों के साथ फिल्में करने में व्यस्त हैं, तो वहीं दूसरी तरफ प्रियंका भी अब हर फिल्म में ज़्यादातर बोल्ड सीन ही देने लगी हैं। प्रियंका का बोल्ड अवतार आप लोग कल्लू के साथ फिल्म आवारा बलम में तो सिनेमाघरों में देख ही रहे होंगे, लेकिन एक बार फिर से प्रियंका का यही बोल्ड लुक आप लोगों को उनकी अपकमिंग फिल्म हीरो हैंडसम में देखने को मिलने वाला है। जानकारी के लिए बता दें कि प्रियंका अभी तक इंडस्ट्री की कई बड़े सुपरस्टारों के साथ भी काम कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने इतने बोल्ड सीन नहीं दिए थे। जब से उन्होंने आवारा बलम में किसिंग सीन की शुरुआत की, तब से उन्हें उनकी सारी फिल्मों में बोल्ड अवतार में ही देखे जाने की शंका दर्शकों में है। वेल, प्रियंका अब खुद ही हर फिल्मों में ऐसे रोल करना चाहती हैं या फिर उन्हें फिल्म मेकर्स की तरफ से यही रोल ऑफर किए जाते हैं, ये वही बता सकती हैं। भोजपुरी फिल्मों के निर्मात्री और एक्ट्रेस माया यादव फिल्मों के साथ साथ आजकल राजनीति में भी खूब सक्रिय हैं और इधर इंडस्ट्री में अपनी मम्मी के बाद यानी माया यादव की बेटी kajal yadav ने फिल्में करना शुरू कर दी हैं। जी हाँ, दरअसल मोहब्बत फिल्म से काजल ने अपने करियर की शुरुआत भोजपुरी इंडस्ट्री में की, जहां चिंटू के साथ इनकी जोड़ी बनाई गई और ये जोड़ी दर्शकों द्वारा बहुत पसंद भी की गई थी। लेकिन अभी तक kajal yadav चिंटू के अलावा किसी और स्टार के साथ नजर नहीं आ पाई हैं। हाल ही में kajal yadav के जन्मदिन पर उनकी मम्मी ने उन्हें दो फिल्में गिफ्ट की, लेकिन इन दो फिल्मों में भी सिर्फ चिंटू ही लीड रोल में दिखाई देंगे। ससुराल फिल्म में भी चिंटू के साथ kajal yadav की जोड़ी दर्शकों द्वारा पसंद की गई थी। अभी तक काजल ने सिर्फ कुछ ही फिल्में की हैं, लेकिन उन कुछ फिल्मों में से ही खूब नाम कमा लिया है। तो क्या काजल आने वाले समय में भी सिर्फ चिंटू के साथ ही दर्शकों को दिखाई देंगी या फिर किसी और कलाकार के साथ फिल्में करेंगी, ये तो आने वाली इनकी दो फिल्मों से ही पता चल पाएगा। लेकिन जानकारी के लिए बता दें कि काजल सुर्खियों में बहुत कम रहा करती हैं, इसलिए इनकी आने वाली फिल्मों का अभी कोई भी जानकारी आपको इंटरनेट पर भी शायद ही दिखाई दे। भोजपुरी फिल्म जगत के युवा कलाकार, अभिनेता और गायक arvind akela kallu इन दिनों इंटरनेट पर भी छाए हुए हैं, कभी अपनी फिल्मों को लेकर तो कभी अपने गानों को लेकर।
अरविंद अपने फैंस के दिलों पर राज करते हैं। बता दें कि हाल ही में YouTube पर रिलीज किए गए अरविंद अकेला कल्लू के एल्बम का नया गाना कल्लू खातिर लड़की खो जाता ने इंटरनेट पर हंगामा मचा दिया है। महज दो दिन के अंदर इस वीडियो को उन्यासी लाख से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। इस बार हम आपके लिए अरविंद अकेला कल्लू के एक ऐसे वीडियो का जिक्र लेकर आए हैं जिसमें वे स्टेज शो के दौरान एक लड़की को पकड़कर फूट फूट कर रो पड़े। लेकिन ऐसा कुछ रियल में नहीं हुआ था, ये सिर्फ उस स्टेज शो और अरविंद के परफॉर्मेंस का एक हिस्सा था। दरअसल अरविंद स्टेज पर एक इमोशनल सॉन्ग गा रहे थे और साथ ही साथ वह परफॉर्म भी कर रहे थे और इसी परफॉर्मेंस के दौरान वे अपने सहयोगी कलाकार को गले लगाकर रोने का सीन क्रिएट कर रहे थे। अरविंद का ये स्टेज शो पिछले साल अक्टूबर में हुआ था और यूट्यूब पर इस वीडियो को अब तक 23 लाख बार देखा जा चुका है। अरविंद की भोजपुरी फिल्म आवारा बलम 25 मई को बिहार और झारखंड के सिनेमाघरों में रिलीज की गई थी। और अपनी अपकमिंग फिल्म के बारे में बात करते हुए अरविंद अकेला कल्लू ने बताया है कि मेरे लिए बेहद खास है, सामाजिक और शहरी परिवेश के बीच भोजपुरिया संस्कृति को ध्यान में रखकर हमने आवारा बलम बनाई है। फिल्म में डांस, रोमांस और एक्शन की भरमार है और पारिवारिक मूल्यों का भी खासा ख्याल रखा गया है। मुझे उम्मीद है कि भोजपुरिया दर्शकों का प्यार हमें जरूर मिलेगा, जो शायद अब मिलने भी लगा है। भोजपुरी फिल्म जगत की सबसे मशहूर खूबसूरत अदाकारा काजल राघवानी इन दिनों अपनी कई सारी फिल्मों की शूटिंग में लगातार व्यस्त हैं, लेकिन उनकी एक फिल्म ऐसी है जिसका जादू दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा है। वो फिल्म है dulhin ganga par ke, जिसने खेसारी के साथ काजल की जोड़ी को बहुत पसंद किया जा रहा है। सिनेमाघर में इस फिल्म को देखने के लिए लोग अपने परिवार वालों के साथ पहुंच रहे हैं। अब ऐसे में लाजमी है कि जो कलाकार इस फिल्म में हैं वो भी इस फिल्म को ज़रूर देखें। तो हम इस फिल्म से जुड़ी इनके परिवार की एक जानकारी और खास खबर आपके लिए लेकर आए हैं। वो ये है कि बीते दिन पहले काजल राघवानी की मम्मी ने भी काजल की इस फिल्म को देखा है और बहुत सराहना की है। हालांकि उनकी मम्मी को भोजपुरी कम समझ आती है, लेकिन फिर भी वो काजल की हर फिल्मों को देखती हैं। बेशक से उन्हें कोई फिल्मी हीरोइन या हीरो पसंद ना आए, लेकिन अपनी बेटी काजल की एक्टिंग उन्हें खूब पसंद आती है। साथ ही काजल की तरह उनकी मम्मी भी सीने प्रेमी हैं और उन्हें भी फिल्में देखना, घूमना फिरना पसंद है। इसलिए हाल ही में काजल राघवानी और उनकी मम्मी फिर से एक साथ घूमते हुए नजर आए थे।
तो ये थी आज इंडस्ट्री की हलचल भरी खबरें जिससे हमने आपको रूबरू करवाया। उम्मीद है आपको काफ़ी सारी जानकारियां ज़रूर मिली होंगी। तो अगले प्रोग्राम में फिर से होगी मुलाकात ऐसे ही हलचल भरी खबरों के साथ, लेकिन तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।